जय हिंद साथियों, नमस्कार। आज आप पढ़ेंगे इंटरनेट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों आप सभी जानते हैं कि इंटरनेट एक ब्रॉड टॉपिक है और इससे बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। तो जिनका भी एग्जाम है O level M one R five information technology tools and network basis की इस क्लास को अटेंड कर लेंगे। साथ ही साथ एग्जाम से पहले O level की महामैराथन क्लास है उसको आप जरूर देखिएगा। और जिनको भी पीडीएफ की आवश्यकता है, वीडियो के नीचे 2000 क्वेश्चंस की पीडीएफ की लिंक दी है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों O level M two R five, O level M three R five अर्थात प्रोग्रामिंग की जो क्लासेस हैं वह हमारे दूसरे चैनल प्रोग्रामिंग ट्यूटोरियल पर हो रही हैं, जिसकी लिंक वीडियो के नीचे दे रखी है। वहां से आप उसकी तैयारी करके आसानी से O level exam को टॉप कर सकते हो। साथ ही साथ क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़ सकें और आसानी से एग्जाम को टॉप कर सकें। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है अभय एक्सेल की class. Let's begin in this topic. पहला क्वेश्चन है, the address of a resource on the net is known as. Net पर किसी संसाधन का पता कहलाता है आईएसपी, एचटीटीपी, यूआरएल या डब्ल्यूडब्ल्यूडब्ल्यू। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यूआरएल। इंटरनेट पर किसी संसाधन का जो पता है वो यूआरएल के नाम से जाना जाता है। अब सामने इन सभी के फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं, तो आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है कमेंट करके बताइए। तो आईएसपी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। नोट कर लीजिएगा, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। ऐसे ही एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या है, तो एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ऐसे ही यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। क्या होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। डब्ल्यूडब्ल्यूडब्ल्यू का फुल फॉर्म भी काफी पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। क्या होता है, वर्ल्ड वाइड वेब। नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से यहां से पांच क्वेश्चंस आपके बन गए। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से पीपीपी की कौन सी लेयर लिंक स्थापना के लिए उत्तरदायी होती है? Which of the following PPP layer is responsible for link installation? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर।
एनसीपी, आईपीसीपी, आईपी या यहाँ पर टीसीपी की जगह एलसीपी होना चाहिए था। तो बताइए क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो ट्रिपल पी की लेयर जो आपकी एलसीपी है ये लिंक स्थापना के लिए उत्तरदायी होती है। ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, गूगल क्रोम में वर्तमान पेज को बुकमार्क करने के लिए हम प्रेस करते हैं। मीन्स गूगल क्रोम में अगर कोई टैब ओपन है, उस टैब को बुकमार्क में आप ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप किसका उपयोग करेंगे? Control plus D, control plus B, control plus shift plus B या कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस जे। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहाँ पर आपकी वेबसाइट ओपन है अभय एक्सेल डॉट कॉम। यहाँ पर जब आप ये डॉट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर बुकमार्क का ऑप्शन है, जूम कर लेते हैं तो यहाँ पर देखिए बुकमार्क दिस टैब के लिए control plus D, bookmark all tab के लिए control plus shift plus D, show bookmark के लिए control plus shift plus B, bookmark manager के लिए कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ओ का उपयोग करते हैं। तो इन चारों को आप नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होगा? Control plus D. अब next, edge U M T S F D D और T D D are cellular network. Means edge U M T S F D D T D D ये कैसे सेलुलर नेटवर्क हैं? थ्री जी हैं, टू जी हैं, फाइव जी हैं, फोर जी हैं। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो ये सभी आपके थ्री जी सेलुलर नेटवर्क हैं। ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, टीसीपी आईपी मॉडल में कितनी परतें होती हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो बताइए टीसीपी आईपी मॉडल में कितनी परतें होती हैं? दो, चार, पांच या फिर सात? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चार लेयर होती हैं। अब एग्जाम में कभी कभी पूछ लेता है कि निम्न में से कौन सी टीसीपी आईपी की लेयरें हैं, तो application layer, transport layer, internet layer और नेटवर्क एक्सेस लेयर, ये चार लेयर होती हैं टीसीपी आईपी मॉडल की लेयर। टीसीपी का फुल फॉर्म भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो टीसीपी का फुल फॉर्म होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। अब नेक्स्ट, एफटीपी का प्रयोग निम्नलिखित के लिए किया गया है। मीन्स एफटीपी का प्रयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? Transmit the information on the web, send the email message between the servers, upload download data from one computer to another over the internet, allow the device to request and obtain IP address from a server.
हिंदी में समझा देते हैं। पहला ऑप्शन है आपका वेब पर सूचना का प्रेषण। मीन्स अगर आप वेब पर सूचना को भेजते हैं तो क्या वो एफटीपी का प्रयोग है। दूसरा, सर्वरों के बीच ईमेल संदेशों का भेजना। तीसरा, इंटरनेट पर एक कंप्यूटर से अन्य कंप्यूटर पर डाटा को अपलोड या डाउनलोड करना, या फिर किसी युक्ति द्वारा निवेदन करना और सर्वर से आईपी पता प्राप्त करना, ये एफटीपी के काम हैं। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो एफटीपी का फुल फॉर्म एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो एफटीपी का फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। मीन्स इसका काम क्या है, फाइलों को ट्रांसफर करना। अर्थात इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, upload download data from one computer to another over the internet. ठीक है, इंटरनेट पर एक कंप्यूटर से अन्य कंप्यूटर पर डाटा को अपलोड या डाउनलोड करना यह एफटीपी का काम है। अब नेक्स्ट, एसएमटीपी द्वारा प्रयुक्त पोर्ट है। मीन्स एसएमटीपी द्वारा किस पोर्ट का उपयोग किया जाता है? 21, 23, 22 या 25, बताइए। एग्जाम में कभी-कभी ये पूछता है कि एसएमटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सिंपल सा क्वेश्चन है। बताइए फटाफट कि एसएमटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो एसएमटीपी का फुल फॉर्म होता है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। क्या होता है? Simple mail transfer protocol. Mail भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो मेल भेजने के लिए एसएमटीपी का उपयोग करते हैं और इसका राइट आंसर यहां पर हो जाएगा ऑप्शन डी 25। एसएमटीपी पोर्ट नंबर 25 का उपयोग करता है। अब नेक्स्ट, निम्न में से क्या एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? मीन्स निम्न में से कौन एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? एवीरा, लाइफ केयर, हैंगआउट्स या फिर एक्सटेंडर। एंटीवायरस का उपयोग क्यों करते हैं? वायरस को खत्म करने के लिए। तो एग्जाम में कभी-कभी पूछ लेता है कि वायरस को नष्ट करने के लिए कंप्यूटर में किसका उपयोग किया जाता है, तो एंटीवायरस का उपयोग करते हैं। और यहां पर पूछा है कि निम्न में से कौन एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, तो एवीरा आपका एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। अब नेक्स्ट, ओएसआई मॉडल की निम्न परत में से कौन सा डेटा संपीड़न करता है? मीन्स ओएसआई मॉडल की निम्न में से कौन सी लेयर डेटा संपीड़न का काम करती है? मीन्स डाटा कंप्रेस करने का काम कौन सी लेयर करती है? Network layer, physical layer, presentation layer या फिर डाटा लिंक लेयर।
ओएसआई का फुल फॉर्म क्या है? तो ओएसआई का फुल फॉर्म होता है open system interconnection. OSI model में कुल कितनी लेयर होती हैं? तो ओएसआई मॉडल में टोटल सात लेयर होती हैं। कौन कौन सी? सात लेयर। ओएसआई मॉडल की पहली लेयर कौन सी है या फिर तीसरी लेयर कौन सी है, या फिर आपको दो लेयर का नाम दे देगा कि नेटवर्क लेयर और प्रेजेंटेशन लेयर के बीच में कौन सी लेयर होती है। ऐसे क्वेश्चंस काफी पूछे जाते हैं, तो आपको याद रखना है। इसकी एक ट्रिक मैंने आपको बताई थी जब मैंने इंटरनेट आपको एक्सप्लेन करके पढ़ाया था, जहां पर ओएसआई मॉडल पढ़ाया था, तो मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि प्यारे दोस्त नीलेश तुम्हारी शादी पर आऊंगा। नोट कर लीजिएगा, ट्रिक है आपकी, प्यारे दोस्त नीलेश तुम्हारी शादी पर आऊंगा। अब कैसे याद रखना है? पी से फिजिकल लेयर, डी से डाटा लिंक लेयर, एन से नेटवर्क लेयर, टी से ट्रांसपोर्ट लेयर, एस से सेशन लेयर, पी से प्रेजेंटेशन लेयर और ए से एप्लीकेशन लेयर होता है। तो ये कोड आपको याद रखना है, प्यारे दोस्त नीलेश तुम्हारी शादी पर आऊंगा। तो शादी पे ही जाइएगा, उसके पहले मत जाइएगा, जस्ट I am joking भाई। तो यहां पर ऐसे आप याद कर लीजिएगा, physical data link network, transport session presentation और एप्लीकेशन। अगर पूछता है तीसरी लेयर कौन सी है तो नेटवर्क, अगर पूछता है कि नेटवर्क और सेशन के बीच में कौन सी लेयर होती है तो ट्रांसपोर्ट लेयर होती है। और यहां पर पूछा गया था कि कौन सी लेयर डेटा संपीड़न का काम करती है, तो option C presentation layer data संपीड़न का काम करती है। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा शब्द नेटवर्क सुरक्षा से संबंधित है? डीएसएल, डब्ल्यू थ्री सी, एमआईटी या फिर फायरवॉल। बताइए निम्न में से कौन सा शब्द है जो नेटवर्क सुरक्षा से संबंधित है? तो नेटवर्क सुरक्षा से संबंधित है फायरवॉल, क्योंकि इसका काम ही है सुरक्षा करना। कंप्यूटर का सुरक्षा घेरा किसे कहते हैं? तो फायरवॉल को कंप्यूटर का सुरक्षा घेरा कहते हैं। अब यहीं से एक क्वेश्चन और बन जाता है कि डीएसएल का फुल फॉर्म क्या है। नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में काफी पूछा जाता है डीएसएल का फुल फॉर्म। तो डीएसएल का फुल फॉर्म होता है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। क्या होता है? Digital subscriber line. और आपने भी अभी तक अभय एक्सेल कंप्यूटर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा। ऐसे ही डब्ल्यू थ्री सी का फुल फॉर्म भी हमें काफी पूछा जाता है। तो डब्ल्यू थ्री सी का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब कॉन्सोर्टियम। क्या होता है? World wide web consortium. Note करिएगा। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क का परीक्षण करने के लिए उपयोग किया जाता है? मीन्स नेटवर्क का परीक्षण करना है तो इसके लिए किसका उपयोग करेंगे? एनएसए का, पिंग का, लोकेट का या फिर डोमेन का। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूनिक क्वेश्चन है, आपको कहीं और नहीं मिलने वाला है। तो बताइए कौन सा ऐसा नेटवर्क है जिसका उपयोग परीक्षण के लिए किया जाता है, मीन्स नेटवर्क परीक्षण के लिए निम्न में से किसका उपयोग करते हैं? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी, पिंग का उपयोग नेटवर्क परीक्षण के लिए किया जाता है। अब next, to which among the 255.255.255.0 assign to following, निम्नलिखित में से किसको यह कोड सौंपा गया है? ये क्या है आप सभी जानते होंगे, बताइए फटाफट कि ये कोड क्या कहलाता है। तो एक प्रकार का आईपी एड्रेस है, और कैसा आईपी एड्रेस है? तो आईपीवी4 है, क्योंकि इसमें चार पार्ट हैं आप देख सकते हैं। तो ये आईपीवी4 के अंतर्गत आएगा, याद करिएगा। और यहां पर पूछा गया है कि भाई ये किसको सौंपा गया है, डीएनएस को, इनमें से कोई नहीं को, डिफॉल्ट गेटवे को या सबनेट मास्क को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सबनेट मास्क को ये कोड सौंपा गया है। और क्या है? आईपी एड्रेस है। आईपी का फुल फॉर्म इंटरनेट प्रोटोकॉल। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सर्वर एवं कार्य स्थानों के मध्य संपर्क स्थापित करवाता है? मीन्स निम्न में से ऐसा कौन है जो सर्वर एवं वर्क स्टेशंस के बीच में संपर्क स्थापित करने का काम करता है? Interspace, backbone, terminal access point या फिर गेटवे। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, terminal access point. ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका। वाईफाई का पूर्ण रूप होता है, सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में काफी ज्यादा पूछा जाता है। वाईफाई से कई सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो यहां पर मैं आपको बताऊंगा, और जो क्वेश्चंस मैं अलग से बताता हूं उनकी काउंटिंग मैं नहीं करता हूं। आपके लिए उसी प्रकार है जैसे समोसे में फ्री मिलती है आपको चटनी, है ना। तो यहां पर आप उनको नोट करते रहिएगा क्योंकि एग्जाम टाइम पर रिवाइज करने के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वाईफाई का फुल फॉर्म क्या होता है? वायरलेस फिडेलिटी होता है। कि वाईफाई में एफआई क्या प्रेजेंट करता है, what do you mean about FI in WiFi. तो एफआई का फुल फॉर्म क्या है? फिडेलिटी। अब एक क्वेश्चन वाईफाई से बन जाता है कि वाईफाई का पासवर्ड मिनिमम कितने अंकों का होता है, तो मिनिमम 8 कैरेक्टर का होता है वाईफाई का पासवर्ड। कितने का? 8 का। और दूसरा चीज ये पूछता है कि वाईफाई का पासवर्ड मैक्सिमम कितने कैरेक्टर का होता है, तो मैक्सिमम 63 कैरेक्टर का होता है वाईफाई का पासवर्ड। अब next, what is the full form of URL? URL का फुल फॉर्म क्या है? Uniform reserve location, universal resolution location, uniform resource locator या यूनाइटेड रिसोर्स लोकेटर। बताइए यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है?
तो यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है मैंने बताया आपको स्टार्टिंग में ही, uniform resource locator, option C is right. अब नेक्स्ट, सभी वास्तविक सुरक्षा और गोपनीयता जोखिम के उदाहरण हैं सिवाय हैकर्स के, स्पैम के, वायरस के या आइडेंटिफाई थेफ्ट की। बताइए निम्न में से कौन ऐसा है जो वास्तविक सुरक्षा और गोपनीयता जोखिम के उदाहरण हैं सिवाय किसके? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्पैम के। अब नेक्स्ट, अध्ययन करने के लिए बड़े विक्रेताओं द्वारा उपयोग की जाने वाली प्रक्रिया का है। बताइए, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। किस प्रवृत्तियों का, यहां पर छूट गया है, किस प्रवृत्तियों का अध्ययन करने के लिए बड़े विक्रेताओं द्वारा उपयोग की जाने वाली प्रक्रिया का है? Data mining, data selection, POS या डाटा का परिवर्तन। बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा data mining, option first is right. अब नेक्स्ट, आपराधिक कंप्यूटर से हटाए गए या क्षतिग्रस्त फाइलों को पुनः प्राप्त करने और पढ़ने की क्षमता कानून प्रवर्तन विशेषता का एक उदाहरण है। मीन्स आपराधिक कंप्यूटर से जो भी हटाए जाते हैं या क्षतिग्रस्त हो जाते हैं फाइलें, उनको पुनः प्राप्त करने और पढ़ने की जो क्षमता है उसे क्या बोलते हैं? रोबोटिक्स बोलते हैं, सिमुलेशन बोलते हैं, कंप्यूटर फॉरेंसिक्स बोलते हैं या एनिमेशन के नाम से जानते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कंप्यूटर फॉरेंसिक। ठीक है, आप सुनिए ना कि फॉरेंसिक रिपोर्ट, तो कंप्यूटर फॉरेंसिक बोलते हैं जो भी आपराधिक कंप्यूटर हैं उसकी जो फाइलें क्षतिग्रस्त हो गई हैं, नष्ट हो गई हैं, उनको वापस लाने की जो प्रक्रिया है। अब नेक्स्ट, इंटरनेट पर एक होस्ट दूसरे होस्ट को कहलाता है पोस्टल एड्रेस के द्वारा, इलेक्ट्रॉनिक एड्रेस द्वारा, आईपी एड्रेस द्वारा या नन ऑफ दिस। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताइए एक होस्ट दूसरे होस्ट को किस माध्यम से तलाशने का काम करता है? बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आईपी एड्रेस के माध्यम से वो तलाशने का काम करता है। अब एक क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछा जाता है कि क्या इंटरनेट के माध्यम से दो आपस में जुड़े हुए कंप्यूटरों का आईपी एड्रेस सेम होता है? तो बिल्कुल गलत है। सभी कंप्यूटरों का अपना एक यूनिक आईपी एड्रेस होता है। मीन्स अगर एक कंप्यूटर है तो उसका आईपी एड्रेस दूसरा होगा, दूसरे कंप्यूटर का दूसरा होगा। मीन्स जितने कंप्यूटर होंगे सबका अपना अलग-अलग आईपी एड्रेस होता है। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि क्या हम आईपी एड्रेस को चेंज कर सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल सही है, हम आईपी एड्रेस को चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर वहीं पर पूछ लेता है कि क्या मैक एड्रेस को चेंज कर सकते हैं, MAC address means media access control. पूछा जाता है कि क्या मैक एड्रेस को चेंज कर सकते हैं, तो नहीं चेंज कर सकते क्योंकि वह मैन्युफैक्चरिंग एड्रेस होता है। अब नेक्स्ट, एफटीपी किस संरचना पर बना है? FTP is built on architecture. FTP का full form file transfer protocol होता है, तो पीयर टू पीयर होता है। पी टू पी का फुल फॉर्म नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। तो पीयर टू पीयर। आईएम का फुल फॉर्म क्या है? इंस्टेंट मैसेजिंग होता है। तो आईएम के अंतर्गत कौन-कौन आता है जिनके माध्यम से आप चैटिंग करते हो, जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक मैसेंजर, टेलीग्राम, ये सभी इंस्टेंट मैसेजिंग के उदाहरण हैं। टेलीग्राम पर आप भी अभय एक्सेल कंप्यूटर सर्च करके हमें ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपकी बेहतर तैयारी हो सके। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा क्लाइंट सर्वर, क्योंकि एफटीपी क्लाइंट सर्वर संरचना पर आधारित है। टेलीग्राम चैनल अभय एक्सेल कंप्यूटर को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर क्लास के बाद हम कराएंगे आपको ट्रिपल सी का क्विज और स्टडी मटेरियल भी आपको वहां पर मिल जाएगा। इसके अलावा इंस्टाग्राम पर आप हमें फॉलो करिए, फेसबुक पर फॉलो करिए और आपके जो भी कंफ्यूजन हैं, जो भी डाउट्स हैं, आप हमसे वहां पर पूछ के क्लियर कर सकते हैं। Thanks for watching my video. Video पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।